Hello friends, welcome to our classes में बाय उपेंद्र पांडे। गाइस, मैं जैसा कि आप लोग को Production Management के एग्जांपल यानी मॉडल पेपर के बारे में बात करने वाला हूं, तो यहाँ पे क्या करना है कि आप लोग को Production Management का किस पे बेस पे, किस बेस पे एग्जांपल क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक, कौन से चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो वहाँ पर स्टेप बाय स्टेप बात करने वाला है। तो वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, तो वीडियो लास्ट तक देखिए तभी आप लोग को समझ में आएगा। तो यहाँ पर ज़्यादा देरी ना करते हुए चलते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ यहाँ पे जैसा कि आप लोग को देख पा रहे हैं, पहले मैं मॉडल पेपर के बारे में बात करूंगा, फिर उसके बाद स्टेप बाय स्टेप चैप्टर के बारे में बात करूंगा, तो उसमें से क्या-क्या पूछा जाता है। तो यहाँ पे जैसा कि आप लोग को देख पा रहे हैं, वो ढाई घंटे का पेपर होता है आपका, ठीक, ढाई घंटे का पूरा पेपर होता है और उसमें पूर्णांक कितना होता है, पचास होता है, ठीक, उसमें से सत्रह मार्क्स आपको लाना अनिवार्य होता है, ठीक। तो यहाँ पे जैसा कि आप लोग को पहला वाला क्वेश्चन देख पा रहे हैं, पहला वाला क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है, उत्पादन योजना और नियंत्रण पीवीसी का उद्देश्य क्या दीजिए। उत्पादन योजना, उत्पादन नियोजन नियंत्रण, पीवीसी का मतलब यही होता है, प्रोडक्शन प्लानिंग एंड और कंट्रोल, ठीक, यहाँ पे तीनों का विवरण करना है, ठीक। तो यहाँ पे आप लोग को फर्स्ट वाला एकदम मोस्ट इंपॉर्टेंट, वहाँ से आप लोग देख लीजिए। उत्पादन प्रणाली से क्या प्रकार, प्र, प्रकारों के बारे में बात करना है, ठीक, तो वहाँ पे आप लोग को ये भी पता होगा, ठीक, पढ़े होंगे I hope. अगर नहीं पढ़े होंगे तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं जल्दी से जल्द आप लोग को एक वन नाइट सीरीज लेके ज़रूर आऊँगा वीडियो, मतलब पेपर एक, एक दिन पहले, ठीक, तो वहाँ पे आप लोग को सही ढंग से विधिवत ढंग से मैं बताऊँगा, ठीक। नेक्स्ट पे आता है ओवरहेड लगाना। ओवरहेड लागत की क्या कहते हैं, जैसा कि आप लोगों को कोई भी प्रोडक्ट बनाना है, कोई भी मेटल बनाना है, कोई भी फैक्ट्री या फर्म लगानी है, तो उसमें ओवरहेड लागत क्या होती है, ठीक, तो उसको समझाना है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है, निम्नलिखित में से किन्हीं दो भागों का वर्णन कीजिए, ठीक। निरीक्षण क्या होता है, निरीक्षण जैसा कि कोई भी फर्म फैक्ट्री लगानी है तो उसका किस प्रकार से निरीक्षण किया जाता है, पहले हम क्या किया जाता है क्या नहीं किया जाता, तो वहाँ पे हम निरीक्षण के बारे में बताना चाहेंगे, ठीक, लिखा जाएगा। और निरीक्षण में जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा, लगभग पाँच नंबर का क्वेश्चन है, तो यार लगभग दो से ढाई पेज तक आप लोग का लिखना ही पड़ेगा, ठीक, दो से ढाई पेज तक लिखना पड़ेगा। और लास्ट में आता है निरीक्षण मानकों के बारे में, जो निरीक्षण होता है मानक किस प्रकार से होता है, मीन्स यहाँ पे जैसा कि आप लोगों को पता कोई भी प्रोडक्ट बनाया गया, ठीक, उसको हम किस प्रकार से मापेंगे, ठीक, वहाँ पे एक नियतांक मानक होना चाहिए ना, तो वहाँ पे आप लोगों को इसके बारे में बताना है, ठीक। और मानकीकरण, एक मानक होता है, एक मानकीकरण होता है। तो जो मान छोटे छोटे मीन्स यहाँ पे जैसे छोटे छोटे पिन मीन्स यहाँ पे क्या बताया गया, छोटे छोटे प्रोडक्ट को मानक, मानक के रूप से एक बड़ा मानकीकरण होता है, तो वही मानकीकरण कहलाता है, ठीक। तो वहाँ पे आप लोग को पता ही होगा, I hope पढ़े होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन जैसा कि आप लोग को देख पा रहे हैं, मानकीकरण से कार्यक्षेत्र एवं विस्तृत वर्णन कीजिए, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, गुण नियंत्रण करने वाले प्रमुख विचारक विचारणीय कारक कौन-कौन से हैं, समझाइए। ये भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और गुण नियंत्रण के उद्देश्य, गुण नियंत्रण उद्देश्य और मानकीकरण, ये पाँच नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है, यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यानी ये वाला चैप्टर जो आप लोग का आता है सेकंड वाला नियंत्रण तथा गुण नियंत्रण यानी इंस्पेक्शन एंड क्वालिटी कंट्रोल। तो वो मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है यानी सेकंड वाला चैप्टर। तो उसमें जो नियंत्रण किसी भी फैक्ट्री या फर्म्स को नियंत्रण किस प्रकार से किया जाता है, कोई भी बनाया गया मेटल बनाया गया, कोई भी मतलब प्रोडक्ट बनाया गया तो वहाँ पे किस प्रकार से नियंत्रण किया जाता है, किस प्रकार से उसका निरीक्षण किया जाता है, ठीक, वो किस बेस पे रहता है, तो वहाँ पे मानक के रूप बेस में रहता है, ठीक। तो वहाँ पे आप लोग को मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर सेकंड वाला देखने को मिलेगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन जैसा कि आप लोग को देख पा रहे हैं फोर्थ वाले में क्या पूछा है, संख्यांकीकरण, संख्यांकी गुण नियंत्रण का उद्देश्य ज्ञात कीजिए। और T O M Tom, Tom क्या है, संपूर्ण गुणवत्ता प्रबंधन, ठीक। यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट है गाइस, यहाँ पे जो क्या है लास्ट वाला चैप्टर है यानी पांचवा वाला चैप्टर में श्रम अधिनियम तथा प्रदूषण नियम था, यहाँ पे जो आका आता है यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पे आप लोग ये रट लीजिए, ठीक, क्योंकि पाँच नंबर का क्वेश्चन है और हाई हर बार पूछा जाता है। I S O चौदह से उपयोगिता ज्ञात कीजिए, यहाँ पे क्या करना, उपयोगिता सापेक्ष में ज्ञात करना, जो अधिनियम वगैरह आते हैं, ठीक। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जैसा कि आप लोग को सवाल देख पा रहे हैं, ठीक, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जैसा कि आप लोग को अधिनियम के बारे में भी याद करना है, प्रदूषण एक्ट क्या लागू किया गया, ठीक, प्रदूषण एक्ट हो गया, ठीक, किसी बार ढेर सारे प्रदूषण एक्ट होंगे, ठीक। तो वहाँ पे आप लोग ध्यान से देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है पाँचवा वाले में, आकलन के प्रमुख उद्देश्य ज्ञात कीजिए। वो आकलन क्या होता है, जैसा कि आप लोगों को कोई भी प्रोडक्ट बनाया गया तो वहाँ पे किस प्रकार से आकलन किया जाएगा, तो ठीक उसके बारे में आप लोगों को पता ही होगा, ठीक। मूल ह्रास से क्या है, मूल ह्रास से क्या तात्पर्य है, उनके मूल ह्रास से होने वाले प्रमुख कारण आप लोगों को जैसा कि पता ही है। मूल ह्रास। अनुरक्षण क्या है, अनुरक्षण भी आप लोगों को आई होप पढ़े होंगे सही ढंग से। तो आज गाइस यही पे आप लोग को यही सुनिश्चित करना था कि यही मॉडल पेपर इसी बेस पे एग्जाम क्वेश्चन पूछा जाता है और आता है नेक्स्ट पे। नेक्स्ट पे जैसा कि आप लोग को फर्स्ट वाला यानी Production Management में कितने चैप्टर हैं, लगभग पाँच चैप्टर हैं। पाँच चैप्टर में से जो आप लोग का फर्स्ट वाला चैप्टर आता है यानी production planning and control PPC, ठीक, तो उसमें क्या पूछा जाता है, यानी क्या है चैप्टर का नाम, चैप्टर का नाम क्या है, प्रोडक्शन, प्रोडक्शन, ठीक, और क्या है प्लानिंग, प्लानिंग, ठीक, और कंट्रोल है, ठीक। यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट है गाइस, यहाँ पे इसका उद्देश्य क्या होता है, ठीक, या क्या होता है, ठीक, इसमें किस प्रकार से नियंत्रण किया जाता है, इसके कितने टाइप होते हैं, ठीक। तो यहाँ पे आप लोग को ये चैप्टर मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन जैसा कि आप लोग को नेक्स्ट क्वेश्चन जैसा कि आप लोग को पता ही होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है इंस्पेक्शन एंड क्वालिटी कंट्रोल, निरीक्षण तथा गुण नियंत्रण, ठीक। वहाँ पे किसी फैक्ट्री या फर्म्स के बारे में बताना है तो वहाँ पे किस प्रकार से निरीक्षण किया जाएगा, ठीक, उसको किस प्रकार से नियंत्रण किया जाएगा, तो वहाँ पे आप लोग को सेकंड वाले चैप्टर में देखने को मिलेगा, ठीक। वहाँ पे आप लोग को ये भी लिख लीजिएगा। और तीसरे वाले क्वेश्चन में क्या पूछा जाता है, लागत, जैसे कोई भी फैक्ट्री या फर्म लगाई दिया जाए गया तो उसमें किस प्रकार से लागत लगेगी, ठीक, वहाँ पे कितने पार्ट होते हैं, कौन-कौन से मीन्स, यहाँ पे जैसा कि आप लोग को यहाँ पे कोई भी फैक्ट्री या फर्म लगाया जा रहा है तो वहाँ पे अकेले तो लगाया नहीं जा सकता क्योंकि उसका बजट बहुत ज़्यादा होता है, ठीक। वहाँ पे तीन टाइप पे डिपेंड करता है, वहाँ पे जो एक साझेदारी के नुमा से या फिर अकेले ही फर्म लगाया जाता है तो वहाँ पे आप लोग को वहाँ पे जो मुनाफा होता है उसके बेस पे लगाया जाता है, ठीक। तो वहाँ पे फैक्ट्री। और नेक्स्ट पे आता है फोर्थ वाले क्वेश्चन, फोर्थ वाले चैप्टर में मरम्मत तथा रख रखाव। कोई भी फैक्ट्री या फर्म लगाया गया उससे किस प्रकार से मरम्मत किया जाएगा, मीन्स यहाँ पे किस प्रकार से कंट्रोल किया जाएगा, किस प्रकार से रख रखाव किया जाएगा, यानी मेंटेनेंस मेंटेनेंस किया कैसे किया जाएगा, ठीक। तो वहाँ पे नेक्स्ट आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट पे पाँच वाले चैप्टर में क्या मिलता है आप लोग को, labour legislation and pollution control act. तो यहाँ पे एक्ट जो अधिनियम लागू पारित किया गया है, दो तीन एक्ट है वहाँ पे, वहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो जहाँ पे आप लोग देख लीजिए। तो बस गाइस आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को चैनल पे चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश कीजिए। बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।